Good evening to all of you. मैं अतुल कुमार शर्मा आप सभी का एक बार फिर अपने YouTube channel free chemistry by Sharma ji पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। स्टूडेंट्स, इस समय हम लोग एल्डिहाइड को पढ़ रहे हैं। हम लोगों ने पिछले लेक्चर में एल्डिहाइड क्या होते हैं इसको जाना था। एल्डिहाइड के नामकरण को भी कैसे उसका नाम देंगे हमने इस पर भी चर्चा की थी। तो ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने मेरी वीडियोस को नहीं देखा है तो कृपया करके पिछली वीडियोस को ज़रूर देखें। जब वीडियोस के क्रम में एक रूपता रहेगी, आप कंटिन्यू लगातार वीडियोस को देखेंगे तभी बच्चों आपको सारी बातें समझ में आएंगी। वे बच्चे जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की जाने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। आज के लेक्चर में हम लोग चर्चा करेंगे एल्डिहाइड के निर्माण की। एल्डिहाइडों का निर्माण किस प्रकार से किया जा सकता है, हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। आपको एक बात माइंड में यह रखनी है कि एल्डिहाइड कौन से कंपाउंड होते हैं। आपको इस बात को पता होना चाहिए कि ऐसे कंपाउंड जिसमें सी एच ओ ग्रुप उपस्थित होता है, ऐसे यौगिक, ऐसे कंपाउंड जिसमें सी एच ओ क्रियात्मक समूह उपस्थित होता है, उनको बच्चों एल्डिहाइड कहते हैं। चलिए हम लोग एक एक करके एल्डिहाइड का निर्माण पढ़ेंगे। आप कॉपी पर लिख करके मेरे द्वारा बताए जाने वाले एक एक पॉइंट को अपनी कॉपी पर नोट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट बच्चों, जो पहला पॉइंट हम लोग पढ़ने वाले हैं वह पॉइंट है अल्कोहल के ऑक्सीकरण द्वारा। अर्थात हम लोग एल्डिहाइड का जो निर्माण करेंगे उसमें सबसे पहला मेथड जो मैं यूज करूंगा वह अल्कोहल के ऑक्सीकरण द्वारा है। अल्कोहल के ऑक्सीकरण के द्वारा हम लोग एल्डिहाइड का निर्माण करेंगे। मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहूँगा कि अल्कोहल हमने यहाँ पर जो जिक्र किया है, यहाँ पर केवल हम लोग प्राथमिक अल्कोहल का प्रयोग करेंगे। हमने अपने अल्कोहल के वीडियोज में आपको बताया है कि अल्कोहल कितने प्रकार के होते हैं। उसमें हम लोगों ने प्राथमिक अल्कोहल, द्वितीयक अल्कोहल, तृतीयक अल्कोहल और पॉली अल्कोहल को पढ़ा है।
प्राथमिक अल्कोहल कौन से होते हैं मैं आपको बता चुका हूं, आपको पता होगा, सारी बातें मैं स्पष्ट पहले ही कर चुका हूं। आप लोगों को अगर इसकी डिटेल पढ़नी है तो अल्कोहल वाले चैप्टर पर जा कर के उसकी वीडियोस को देख सकते हैं। तो बच्चों, प्राथमिक अल्कोहल हम लोग प्रयोग करेंगे और प्राथमिक अल्कोहल का अपने को ऑक्सीकरण कराना है। एक काम करता हूं, मैं प्राथमिक अल्कोहल के अंतर्गत दो एग्जाम्पल लूँगा और दो एग्जाम्पल लेकर के हम लोग इसको समझेंगे। प्राथमिक अल्कोहल के एग्जाम्पल में मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं मेथिल अल्कोहल का। पॉइंट समझना बच्चों, एक एक पॉइंट जब आप लोग बहुत सरल तरीके से समझेंगे तभी बच्चों आपके माइंड में यह बात जो मैं बता रहा हूँ कंप्लीटली सेट हो जाएगी। तो प्राथमिक अल्कोहल के रूप में मैं मेथिल अल्कोहल का एग्जाम्पल लूँगा और साथ ही साथ बच्चों मैं एथिल अल्कोहल का एग्जाम्पल लूँगा और इन दोनों के एग्जाम्पल को लेकर के मैं इनका ऑक्सीकरण कराऊंगा और बच्चों aldehyde बनाऊंगा। किस तरीके से देखिएगा बच्चों, पहले मैं मेथिल अल्कोहल की बात किए लेता हूं। मेथिल अल्कोहल का सूत्र होता है C H three O H. यह बच्चों मेथिल अल्कोहल है। मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराना है। सभी लोग जानते हैं ऑक्सीकरण ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है और जब ऑक्सीकरण कराते हैं तो उसके लिए बच्चों अपने को ऑक्सीकरण अभिकर्मक की आवश्यकता पड़ती है। अपने को ऑक्सीकरण अभिकर्मक की आवश्यकता पड़ती है। तो हम लोग मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराने जा रहे हैं और यहाँ पर आपको किसको यूज करना मैं बता दूं, आपको यूज करना है अम्लीय माध्यम में। अम्लीय माध्यम का मतलब H two S O four यानी कोई अम्ल ले सकते हैं। आपको यूज करना है अम्लीय माध्यम में सोडियम डाइक्रोमेट। सोडियम डाइक्रोमेट का सूत्र होता है N A two C R two O seven. अर्थात आपको अगर मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराना है तो अम्लीय माध्यम अर्थात सोडियम डाइक्रोमेट यूज करेंगे, वो भी किस में, H two S O four में मिला करके अम्लीय माध्यम बना करके आप इस मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराइए। जब आप मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराएंगे बच्चों तब क्या होगा, पॉइंट को समझिएगा। मैं ये जो C H three O H लिखा है इसको थोड़ा सा समझा करके अलग तरीके से लिखने का प्रयास करता हूँ। देखिएगा, मैंने एक काम किया है, ये जो सी एच थ्री है उसको इस तरह से लिखे देता हूँ।
बात सबकी समझ में आ रही है? एच तीन दे रखे हैं यहाँ पर, तो मैंने दो अलग कर दिए, एक अलग कर दिया। क्लियर हो गई? ऐसा क्यों लिखा बच्चों? ऐसा मैंने इसलिए लिखा क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें से जल निकलता है, और जल कैसे निकलता मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। जल अलग हो जाएगा। देखिए बच्चों, मैंने जल को अलग कर दिया। अब क्या बचा है? सी एच बचा है, इधर एच बचा है और इधर ओ बचा है। क्लियर? देखिएगा, मैं इस एच को पहले लिखे देता हूँ, लिख दिया, फिर सी एच लिखता हूँ और सी एच के साथ में मैं इस ओ को लगा देता हूँ। देखिए बच्चों, सी एच ओ ग्रुप जुड़ गया, और जब सी एच ओ ग्रुप जुड़ता है तो वही यौगिक बच्चों क्या कहलाते हैं? एल्डिहाइड कहलाते हैं। पिछले वीडियो में मैंने इसका नाम बताया था, सब बच्चों को इसका नाम भी पता होगा। इसका नाम क्या है बच्चों? फॉर्मेल्डिहाइड है। तो अगर मेथिल अल्कोहल का हम लोग बच्चों ऑक्सीकरण कराते हैं, किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीकारक अभिकर्मक की उपस्थिति में, तो फॉर्मेल्डिहाइड का निर्माण होता है। यहाँ तक सारी बातें स्पष्ट हो गई होंगी। तो मेथिल अल्कोहल का एग्जाम्पल लेकर के हमने एल्डिहाइड बना लिया। अब बच्चों मैं एथिल अल्कोहल का एग्जाम्पल लेता हूँ। एथिल अल्कोहल का बच्चों सूत्र C two H five O H होता है, C two H five O H. अभी C two H five O H सूत्र को इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, C H three C H two O H. इस तरीके से भी बच्चों हम लोग लिख सकते हैं। कार्बन दो दे रखे हैं तो कार्बन एक और एक दो, कार्बन यहाँ पर भी बच्चों दो दे रखे हैं। इतनी बात सबकी समझ में आ गई। इसका भी बच्चों अपने को ऑक्सीकरण कराना है। मैं ऑक्सीकरण किसकी उपस्थिति में कराऊंगा सबको पता ही है बच्चों। एक एक पॉइंट को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में पूछ सकते हैं कि ऑक्सीकरण किसकी उपस्थिति में संपन्न कराया जाता है। तो इसीलिए मैं जिस जिस कंपाउंड का यूज करूं तो आपको वो कंपाउंड ध्यान रखने हैं। मैं यहाँ पर बच्चों इसका भी ऑक्सीकरण कराने जा रहा हूँ। देखिए बच्चों, मैंने इसके ऑक्सीकरण के लिए यहाँ पर ऑक्सीजन को ले लिया। किसकी उपस्थिति में कराऊंगा? सेम बच्चों अभिकर्मक रहेगा N A two C R two O seven sodium dichromate और साथ ही साथ बच्चों H two S O four अम्लीय माध्यम। अब आप देखिए यहाँ पर जो एच टू ओ लिखा है बच्चों, यह एच टू ओ अलग हो जाएगा। यह एच टू ओ अलग हो गया। अब क्या चीज़ बचा है देखिएगा बच्चों, सी एच थ्री बचा है, उसके बाद सी बचा है, उसके बाद एच बचा है और बच्चों यह ओ लग जाएगा। सी एच ओ ग्रुप आते ही बच्चों यह एल्डिहाइड है, लेकिन इसका नाम मैंने पिछली वीडियो में बताया था बच्चों, इसका नाम है एसीटेल्डिहाइड। क्या नाम है इसका बच्चों?
एसिटेल्डिहाइड। तो आप देखिएगा बच्चों, हम लोगों ने एक मेथड कंप्लीट कर लिया, अल्कोहल के ऑक्सीकरण के द्वारा हम लोगों ने बच्चों aldehyde का निर्माण कर लिया है। यह केवल एक मेथड है। अब हम लोग दूसरे मेथड का जिक्र करेंगे कि अल्कोहल के ऑक्सीकरण के अलावा हम लोग किन विधियों के द्वारा aldehyde बना सकते हैं। दूसरा मेथड जो हम लोग पढ़ेंगे वह बच्चों अल्कोहल के विहाइड्रोजनीकरण द्वारा। अभी हम लोगों ने अल्कोहल के ऑक्सीकरण द्वारा aldehyde बनाया था, अब हम लोग अल्कोहल के विहाइड्रोजनीकरण द्वारा aldehyde बनाएंगे। विहाइड्रोजनी का मतलब होता है हाइड्रोजन को अलग करना, हाइड्रोजन को अलग करना या हाइड्रोजन को पृथक करना। तो हाइड्रोजन को अलग करना या हाइड्रोजन को पृथक करना, यही कहलाता है विहाइड्रोजनीकरण। और अल्कोहल के रूप में हम लोग किसको प्रयोग करेंगे, अभी हम लोगों ने चर्चा की थी ऑक्सीकरण के समय, तो मैं आपको फिर बता दूं कि अल्कोहल के रूप में हम लोग बच्चों प्राथमिक अल्कोहल का जिक्र करेंगे। तो प्राथमिक अल्कोहल से हाइड्रोजन को पृथक कर दीजिए, aldehyde का निर्माण हो जाएगा। अब प्राथमिक अल्कोहल में भी किस किस को यूज करेंगे, तो मैंने भी बताया था, मैंने अभी दो एग्जाम्पल लिए थे इसमें, एक C H three O H जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मेथिल अल्कोहल कहते हैं। तो एक एग्जाम्पल हम लोग मेथिल अल्कोहल से बताएंगे और दूसरा बच्चों हम लोग C H three C H two O H, क्या नाम है इसका, इसका बच्चों नाम है एथिल अल्कोहल। तो हम लोग प्राथमिक अल्कोहल के अंतर्गत एथिल अल्कोहल और मेथिल अल्कोहल का एग्जाम्पल लेकर के उसमें से हाइड्रोजन को हटाएंगे और हाइड्रोजन को हटा करके बच्चों हम लोग aldehyde का निर्माण करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले हम लोग मेथिल अल्कोहल का विहाइड्रोजनीकरण करते हैं। मेथिल अल्कोहल का विहाइड्रोजनीकरण करने के लिए बच्चों आपको करना क्या है, आपको प्राथमिक अल्कोहल की बाष्प लेनी है। चाहे प्राथमिक अल्कोहल में मेथिल अल्कोहल आप यूज करें, चाहे एथिल अल्कोहल आप यूज करें, इनकी बाष्प को आपको लेना है। और इनकी बाष्प को करना क्या है, आप चाहे तो कॉपर यूज कर सकते हैं, कॉपर ले लें या फिर आप सिल्वर ले लें।
कॉपर या सिल्वर इन दोनों को यूज कर सकते हैं और टेम्परेचर आपको 300 डिग्री सेंटीग्रेड लेना है। अर्थात प्राथमिक अल्कोहल की बाष्प को करीब 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म कॉपर या सिल्वर के ऊपर प्रवाहित करना है। क्लियर हो गई बात? विहाइड्रोजनीकरण कैसे करेंगे? प्राथमिक अल्कोहल की बाष्प को 300 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म कॉपर या गर्म सिल्वर के ऊपर प्रवाहित करेंगे। जब आप ऐसा करेंगे तो बच्चों हाइड्रोजन अलग हो जाएगी। हाइड्रोजन अलग होना ही क्या कहलाएगा? विहाइड्रोजनीकरण। समझ गए आप? अब बच्चों बचता क्या अपने पास है? देखिए यहाँ पर तीन हाइड्रोजन हैं, दो चले गए तो कितने बचे हाइड्रोजन? सी एच। इसके बाद क्या लगा है? ओ लगा है। ये सी एच ओ हो गया। इस वाले एच को आगे लगा दीजिए। जब आप आगे लगा देंगे तो बच्चों कंपाउंड क्या बनेगा? क्या नाम है इसका? इसका नाम है formaldehyde. C H O group लगा है मतलब aldehyde. चलिए हम लोग दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। अपने पास एथिल अल्कोहल है। एथिल अल्कोहल की भी बाष्प को हम लोग यूज करेंगे। टेम्परेचर सेम रहेगा 300 और 300 टेम्परेचर पर इसकी बाष्प को कॉपर पर या सिल्वर पर प्रवाहित करेंगे। क्या होगा? हाइड्रोजन अलग हो जाएगी। और जैसे ही बच्चों हाइड्रोजन अलग होगी क्या बचेगा? सी एच थ्री, उसके आगे देखिए सी लगा हुआ है, एच टू अलग हो गया, इस ओ एच को उल्टा कर दीजिए, H O, C H O मिल गया। क्या नाम है बच्चों इसका? इसका नाम है एसीटेल्डिहाइड। क्या नाम बच्चों इसका? एसीटेल्डिहाइड। क्लियर हो गई बात? तो देखो ध्यान से, हम लोगों ने अल्कोहल के ऑक्सीकरण के द्वारा भी aldehyde बना लिया और अल्कोहल के विहाइड्रोजनीकरण के द्वारा भी हम लोगों ने aldehyde का निर्माण कर लिया। तो ये दो तरीके हम लोगों ने पढ़े हैं जिनसे हम लोगों ने aldehyde का निर्माण किया है। आपको ये दोनों तरीके अच्छे लगे होंगे। यदि आपको लेक्चर पसंद आया हो तो बच्चों कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। तो दो मेथड कंप्लीट होने के बाद अब मैं तीसरे मेथड का जिक्र करूंगा कि वो तीसरा मेथड कौन सा है जिसकी सहायता से हम लोग aldehyde का निर्माण कर सकते हैं। अब तीसरा जो मेथड हम लोग पढ़ने वाले हैं जिसकी सहायता से हम लोग aldehyde का निर्माण करेंगे, वो तीसरा मेथड है एसिटिक अम्ल और फार्मिक अम्ल की क्रिया द्वारा।
बच्चों, एसिटिक अम्ल को बसा अम्ल भी कहते हैं, इसीलिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन बसा अम्ल से निर्माण पूछे तो आपको ध्यान रखना है बसा अम्ल का उदाहरण ही है एसिटिक अम्ल। ध्यान रखेंगे आप लोग कि अगर बसा अम्ल से निर्माण पूछा जाए तब भी आपको यही रिएक्शन देनी है। तो बच्चों, एसिटिक अम्ल का जो सूत्र होता है वह C H three C, C H three C double O H होता है। मैं इसका सूत्र यहाँ पर लिखे देता हूँ। ये एसिटिक अम्ल हो गया। और बच्चों, एसिटिक अम्ल की रिएक्शन किसके साथ में करानी है? फार्मिक अम्ल के साथ करानी है। फार्मिक अम्ल का जो सूत्र है वह H C double O H होता है। तो मैंने दोनों फार्मूलों को आपके सामने लिख दिया है। अपने पास एसिटिक अम्ल भी है, अपने पास बच्चों फार्मिक अम्ल भी है। मैं दोनों को आपके सामने दोनों के सूत्र मैंने लिख दिए हैं। अब आपको करना क्या है बच्चों, 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर लेना है। 300 टेम्परेचर क्लियर हो गई। और आपको एक उत्प्रेरक यूज करना है एम एन ओ। अब आप पूछेंगे सर ये एम एन ओ है क्या चीज़, तो मैं बता दूं एम एन ये मैग्नस है, मैग्नस ओ लगा हुआ है तो ऑक्साइड, तो मैग्नस ऑक्साइड आपको यूज करना है किस रूप में, उत्प्रेरक के रूप में। अर्थात एसिटिक अम्ल और फार्मिक अम्ल का संयोग कराना है किसकी उपस्थिति में, मैग्नस ऑक्साइड की उपस्थिति में। क्या होगा मैं आपको बताता हूं। यह जो सी डबल ओ आप देख रहे हैं तो सी ओ टू साहब अलग हो जाएगी। क्या अलग हो गई, सी ओ टू अलग हो गई। इतनी बात क्लियर हो गई। यह आप जो ओ एच देख रहे हैं, यह ओ एच और इस एच को अगर हम आपस में जोड़ दें तो एच टू ओ बन जाएगा। जल भी साहब अलग हो गया। अब क्या चीज़ बचा है, C H three C O बचा है। मैं C H three C O लिखे देता हूँ, ओ को मैं थोड़ा दूर लिखे देता हूँ और इन दोनों के बीच में मैं इस हाइड्रोजन को लगा देता हूँ। पहचानिए, ये सी एच ओ बना है, सी एच ओ एल्डिहाइड होता है और ये जो formula C H three C H O लगा है इसका नाम क्या है, मैं कई बार आपके सामने बता चुका हूँ। इसका नाम है एसीटैल्डिहाइड।
तो देखिएगा बच्चों, हमने एसिटिक अम्ल और फार्मिक अम्ल की अभिक्रिया कराई, आपस में इनका संयोग कराया मैग्नस ऑक्साइड उत्प्रेरक को लेकर के। बच्चों अपने को aldehyde प्राप्त हुआ, एसिटल्डिहाइड प्राप्त हुआ। तो अभी तक हम लोग तीन मेथड्स की सहायता से aldehyde के निर्माण को पढ़ चुके हैं। I hope आपको ये लेक्चर्स पसंद आए होंगे। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में aldehyde के कुछ अन्य मेथड का, का भी जिक्र करूंगा जिनकी सहायता से aldehyde का निर्माण किया जा सकता है। आज के लेक्चर में केवल इसके तीन निर्माण हम लोगों ने पढ़े। आने वाली अगली वीडियो में हम लोग इसके आगे के निर्माण को पढ़ेंगे। तब तक के लिए इतना ही। आप लोग अपने घर पे रहिए, सेफ रहिए।